sulemani hakik, जिसे सुलेमानी एगेट या सुलेमानी स्टोन के नाम से भी जाना जाता है, इसका नाम वर्तमान तुर्की में सुलेमान पर्वत से लिया गया है। ये पहाड़ sulemani hakik सहित विभिन्न प्रकार के सुलेमानी रत्नों के उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। पत्थर को पारंपरिक रूप से उसके आध्यात्मिक गुणों के लिए महत्व दिया गया है और सदियों से विभिन्न सांस्कृतिक और आध्यात्मिक प्रथाओं में इसका उपयोग किया जाता रहा है। यह अक्सर कुछ विश्वास प्रणालियों में सुरक्षा, उपचार और आध्यात्मिक ज्ञान से जुड़ा होता है, खासकर भारत, पाकिस्तान और मध्य पूर्व सहित एशिया के कुछ हिस्सों में। sulemani hakik कब धारण करना चाहिए, आइए जानते हैं। कुछ परंपराओं में sulemani hakik पहनने या रखने से नकारात्मक ऊर्जाओं से सुरक्षा मिलती है, शारीरिक उपचार को बढ़ावा मिलता है, तनाव और चिंता कम होती है और आध्यात्मिक विकास और ध्यान प्रथाओं में वृद्धि होती है। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि ये दावे वैज्ञानिक प्रमाणों के बजाय काफी हद तक लोक कथाओं और व्यक्तिगत मान्यताओं पर आधारित हैं। लोग sulemani hakik को आभूषण के रूप में पहन सकते हैं या इसके कथित लाभों के लिए इसे ताबीज या ताबीज के रूप में रख सकते हैं। कुल मिलाकर, जबकि sulemani hakik का एक समृद्ध सांस्कृतिक इतिहास और प्रतीकवाद है, इन कथित लाभों को प्रदान करने में इसकी प्रभावकारिता व्यक्तिपरक है और व्यक्ति दर व्यक्ति भिन्न होती है। एक सुरक्षात्मक ताबीज के रूप में कई लोगों का मानना है कि sulemani hakik को अंगूठी, पेंडेंट या कंगन जैसे आभूषण के रूप में पहनने से नकारात्मक ऊर्जा, बुरी नज़र और काले जादू से सुरक्षा मिल सकती है। इस उद्देश्य के लिए इसे अक्सर प्रतिदिन पहना जाता है। ध्यान या आध्यात्मिक अभ्यास के दौरान कुछ व्यक्ति ध्यान, प्रार्थना या अन्य आध्यात्मिक अभ्यास के दौरान ध्यान, एकाग्रता और आध्यात्मिक संबंध बढ़ाने के लिए sulemani hakik पहनते हैं। ऐसा माना जाता है कि यह आंतरिक शांति और संतुलन प्राप्त करने में मदद करता है। तनावपूर्ण स्थितियों के दौरान sulemani hakik को कभी-कभी तनाव, चिंता या तनाव के समय शांति और स्थिरता की भावना प्रदान करने के लिए पहना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इसमें सुखदायक और शांत करने वाली ऊर्जा होती है। एक फैशन स्टेटमेंट के रूप में इसके आध्यात्मिक गुणों के अलावा कुछ लोग sulemani hakik को इसकी आकर्षक उपस्थिति और सांस्कृतिक महत्व के कारण केवल एक फैशन एक्सेसरी के रूप में पहनते हैं। कई सांस्कृतिक और आध्यात्मिक परंपराओं में sulemani hakik या किसी अन्य रत्न को पहनने के लिए कोई विशेष दिन निर्दिष्ट नहीं है।
हालांकि, कुछ व्यक्ति इसे ऐसे शुभ अवसरों या दिनों पर पहनना चुन सकते हैं जो उनके लिए व्यक्तिगत महत्व रखते हैं। अंततः, sulemani hakik कब पहनना है इसका निर्णय व्यक्तिगत मान्यताओं, सांस्कृतिक प्रथाओं और व्यक्तिगत प्राथमिकताओं पर निर्भर करता है। कुछ लोग इसे अपनी दैनिक पोशाक के हिस्से के रूप में नियमित रूप से पहन सकते हैं, जबकि अन्य इसे विशेष अवसरों या समय के लिए आरक्षित कर सकते हैं जब वे इसके कथित लाभों की तलाश करते हैं, जैसे कि ध्यान के दौरान या तनाव के क्षण। sulemani hakik एक प्रकार का रत्न है जिसे अक्सर कुछ विश्वास प्रणालियों में आध्यात्मिक गुणों वाला माना जाता है, खासकर हिंदू धर्म और इस्लाम की कुछ शाखाओं में। हालांकि, यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि sulemani hakik जैसे रत्नों के लाभों या गुणों के बारे में दावे काफी हद तक वास्तविक हैं और वैज्ञानिक रूप से सिद्ध नहीं हैं। यहाँ sulemani hakik से जुड़े कुछ कथित लाभ दिए गए हैं। सुरक्षा, ऐसा माना जाता है कि यह नकारात्मक ऊर्जा, बुरी नज़र और काले जादू से सुरक्षा प्रदान करता है। तनाव से राहत, कुछ लोगों का मानना है कि sulemani hakik पहनने या रखने से तनाव, चिंता और तनाव को कम करने में मदद मिलती है। शारीरिक उपचार, ऐसा कहा जाता है कि इसमें उपचार गुण होते हैं और यह सिरदर्द, शरीर दर्द और पाचन समस्याओं जैसी शारीरिक बीमारियों से राहत दिलाने में सहायता कर सकता है। आध्यात्मिक ज्ञानोदय, sulemani hakik कभी-कभी आध्यात्मिक विकास, ध्यान और एकाग्रता को बढ़ाने से जुड़ा होता है। ऊर्जा को संतुलित करना, ऐसा माना जाता है कि यह शरीर के भीतर यिन और यांग ऊर्जा को संतुलित करता है, सद्भाव और कल्याण को बढ़ावा देता है। इस वीडियो का दूसरा भाग जल्द ही आ रहा है। अगले भाग के लिए सब्सक्राइब करें और लाइक करें और कमेंट भी करें। देखने के लिए धन्यवाद।